कि चलिए तो सुरू करते हैं बच्चों question number 24 में काता है choose the best sequence of reaction for the transformation given एक reaction दिया हुआ बच्चों reactant product है और फिर काता है इसके लिए suitable reagent कौन सा होगा ठीक है न बच्चों जैसे देखें पहला ये क्या है बच्चो एस्टर है और यह क्या estherioplus मतलब hydrolysis जैसा कि आप समझते हो esther क्या है hydrolysis से क्या बनता है बच्चों carboxylic acid बनता है major product के रोप में तो बन गया और यहां पर बच्चों methyl है फिर SOCl2 SOCl2 यूज करने से बच्चों carboxylic acid convert हो जाता है किसमे acid halide में बोले तो chloride में तो यह भी सही है इसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं आई फिर उसके बच्चों CH3 NH2 दिया तो NH2 मतलब आपको पता है amine ये एक nucleophile है तो यहांस बच्चों इस पर attack हो जाएगा इस carbon पर और यहांसे mechanism लगेगा SNAE और living group यहांसे leave कर जाएगा और finally फाइनली बच्चों यहांपर NH और CH3 ओव्यसी बात है इस N पर plus आएगा और plus हटाने के लिए यहांसे प्लस को रिमोग किया जाएगा और CH3 NH2 और जो हमें चाहिए और मिल जाएगा और बहुत ही आसानी से मिल रहा है option number A इसका best option है best अभी नहीं बहुत सकते मतलब है B, B में बच्चों काता है कि OH- H2, इसका मतलब भी hydrolysis ही होता है और hydrolysis in basic media कोई बात में hydrolysis कर देंगे तो acid बन जाएगा PBR3 से bromine जहिसे यहां पर CR बना फिर काता है जो BR बनेगा फिर उससे MG डाल करके grignard बनाओ फिर CO2 लो तो बच्चों यह बहुत ही पेचिदा मामला है काने काम लो यह best method नहीं है lithium aluminum hydride इसको alcohol बना देगा alcohol फिर HBR से बच्चों जो CH2 OH है वो CH2 BR बन जाएगा फिर magnesium डालेंगे तो grignard बन जाएगा फिर CO2 डालेंगे फिर से carbox leak बनेगा फिर यह भी लंबा जोड़ा method है बच्चों यह भी best method नहीं है अब हम बात करेंगे question number 25 में कहता है एक key step key step in the hydrolysis of acetamide basically बच्चों यह acetamide है और acetamide का reaction कराया गया है करता है aqueous acid, aqueous मतलब पहले तो water लेज़े और साथी साथ यहाँ पर acetamide लेज़े तो कहता है कि जब aqueous acid के साथ acetamide का reaction होगा तो reaction proceed कैसे करेगा है ना जो reaction जब proceed होगा तो जो बनेंगे क्या बनेंगे है की step मतलब जब reaction आगे बढ़ेगा तो पहले step के बाद क्या बढ़ेगा दूसरे के बाद क्या बढ़ेगा वगरा वगरा की बात की रही है तो बच्चों यहां से जब इस देखिए nitrogen के पास भी loan pair है oxygen के पास भी loan pair है nitrogen का जो loan pair है बच्चों वो है de localize loan pair sigma pi और oxygen का जो loan pair है बच्चों वो है localize आपको पता है localize loan pair में electron density ज्यादा होती है तो इसलिए oxygen से ही attack होगा यहां पर जैसे oxygen से attack होगा बच्चों ते हां पर यह बन जाएगा ओपर प्लस और यहां पर नहीं जाए बनेगा और reducing где सकहए बते हम पर बच्चों फिर अगले paar में क्या होगा बच्चों इसका annex और अले क्या होगा यहां पर एक्ट्रीश होगा जैसा कि यह आपको पता है यहां से की कि Amide का Hydrolysis करने पर क्या बनता है Carboxylic Acid बनता है तो अब्यासी बात यहाँ से NH2 अट जाएगा ठीक है ना फिर बाद में H Plus का removal होगा और Finally Carboxylic Acid बन जाएगा तो कुल में लाकर बात यह है कि जब Aqueous Acid के साथ reaction कराएंगे Acetamide का तो क्या बनेगा है ना बच्चो क्या बनेगा तो बनेगा देखो First तो बिल्कुल भी नहीं बनेगा Third में बच्चो H3O Plus से यह बनेगा ठीक है ना H3O Plus से यह बनेगा यहाँ OH- यह तो गलत ही है H2O से यह दुना हम देखे एक जैसाई देख रहा है ठीक है ना तो बच्चो H3O Plus जब हम लेंगे तो इसमें से H Plus तो इसमें जाकर पर जोड़ चुका है तो H2O ही बचना चाहिए तो यह इसका ज्यादा correct answer बच्चो ठीक है ना question number 26 काता है which reaction is not possible for acidic anhydride anhydride के लिए कौन सा reaction संभव नहीं है देखे पहला पहलें बच्चो CH3CO फिर OCO और फिर CH3 और यहां पर बच्चो दिया है प्लस में NH और CH3 का होल ट्वाइस यहां नाइट्रोजन का attack होगा इस पर यह बॉन तूट जाएगा और फाइनली क्या बनेगा CH3CO फिर N और बच्चों यहां पर CH3 का होल ट्वाइस तो यहां पर आराम से reaction हो जाएगा यह बदलिम जो byproduct में बनेगा वह बनेगा CH3COOH बनेगा यह ना बच्चों CH3COOH बनेगा फिर यह H प्लस यहां से remove करके इसका जो दूसरा मौल है उसके साथ यह H प्लस जोड़ जाएगा ति यह भी सही है मतलब गलती नहीं है इसमें दूसरे बाले बच्चों यहां पर जैसे एन हाइड्राइड का reaction इसके साथ कराया गया यही एन हाइड्राइड का reaction चलो इसको अंटाय लेता हूँ दूसरे इस टेप में बच्चों एन हाइड्राइड ले लीजिए और इसका reaction करा दीजिए alcohol के साथ जब आप alcohol के साथ इसका reaction कराओगे तो इसका attack होगा यहां पर यह तूट जाएगा बच्चों और ester बन जाएगा कोई दिकत की बात ही नहीं है और साथ ही साथ यह जो यहां से रिमूव होगा वो एसीड बना लेगा है एच प्लस लेगर के तो यह भी सही लग रहा है है ना तीसरा जो है बच्चों पोता है तीसरा जो रियक्शन है तीसरा जो है बच्चों वो है mechanism ESR electrophilic substitution reaction पर based है बच्चों इसमें क्या होता है जैसा कि आपको पता है C6H6 मतलब benzene है ना बच्चों और जब एन हाइड्राइड का एन हाइड्राइड का लुईस एसीड ALCL3 के साथ रियक्शन कराते हैं तो बच्चों यहां से तूट जाता है और बन जाता है SILEMN यह एलेक्ट्रोफाइल है और बेंजीन का जब एलेक्ट्रोफाइल के साथ रियक्षन होता है बच्चों तो इलेक्ट्रोफिलिक्स substitution मतलब यहां से hydrogen हटेगा और यहां पर यह एलेक्ट्रोफाइल आ करके जुड़ जाएगा जो कि ये product बनता हुआ दिख रहा है तो ये भी सही है गलती कहा है बच्चों गलती है option number D में option number D में बच्चों यहाँ पर NACL CL minus का attack कराया है और फिर ये बनाया बच्चों बनने वाला product एक तो NACL में आयनिक bond होगा बच्चों ठीक है ना तो obvious ही बात है यहाँ पर इस bond को तोड़ने के लिए bond dissociation energy भी जादा होगी दूसरी बात CL minus का attack होगा जब जो product बनेगा यहाँ पर देखे COO, CO मतलब carbon का oxygen के साथ एन्हाइटाइड में bonding है और यहाँ पर बच्चों COCL है ठीक है ना तो जो बनने वाला product है उसमें oxygen से भी अच्छा good living group present है तो यह reaction बच्चों by a quad direction में भी आ सकता है इसके attack के द्वारा ठीक है ना तो करता है कि यह reaction कौन सा reaction possible नहीं है तो यही बाला reaction possible नहीं है क्यों क्योंकि चुकि यहाँ पर chlorine good living group है with respect to oxygen तो बच्चों यह reaction है ना राइट हैंड साइड में भी यह reaction हो सकता है और हो सकता ने बलकि होगा और यह reaction backward direction में आ जाएगा तो कौन सा possible नहीं होगा तो option number 10 का correct answer है